हाई गाइज मैं हूँ आपका मेटकल दोस्त अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए शेयर करिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए जैसा कि सामने आपको यह दिख रहा है गैस्टी का ड्रॉप यह बच्चों का ड्रॉप है जो कि 15 ml के शीशी में उपलब्द है मार्केट में ओलेबल मिल जाएगा आपको हर मेटकल इस्टोर पे यह केमिस्ट इस्टोर पे यह म मैंनकाइंड फार्मा का है जैसे कि इसके रिलेव करेगा यह इन पैंट कोलिक में ग्रेंट ग्रेपिंग पेंड में एंड फ्लू टू नेंस में हम इसके प्राइज के बारे में बात करेंगे जैसे कि इसका मैनफेक्चर डेट है छे 2017 और एक्सपारी डेट है पांच दौजार वह नहीं है यह 38 रूपए का यह ड्रॉप है जो कि आपको मार्केट में मिल जाएगा अक्सर हमारे गरें घरों में जो छोटे बच्चे होते हैं वो दूदोद पीने के बाद उनके पेट में दर्द स्टार्ट हो जाता है और वो रोने लगते हैं छोटे बच्चे हमें बदला नहीं पाते कि क्या दिक्कत होता है हो रहां है और हम तुरंट डाक्टर के पास जाते हैं तो डाक्टर हमें यह गैस्टिका ड्राप देता है और हम इसका जब बच्चों को पिलाते हैं तो कुछ दिर बाद बच्चा सांथ हो जाता है इस गैस्टिका ड्राफ का यूज पेट दर्द में पेट के सूजन में और हिच्की में यूज किया जाता है हमारे घरों में छोटे बच्चे जो होते हैं उनके पेट में गैस बनने के जोजे से दर्दी स्टार्ट हो जाता है और वो बच्चे रोने लगते हैं उसमें यह अत्यन्त लाप दायक गैस्टिका ट्राफ है इसके हम डोज के बारे में बात करेंगे इसको आठ या दस बूद तीन टाइम पिलाना रहता है दिन भर में और इसका हम सेवन सेवन हाफता चार से पांच दिन कर सकते हैं हम इस गैस्टिका ट्राफ का रिविव करेंगे बाक्स खोल कर जैसा कि मैं इस बाक्स को खोल राउन ड्राफ के बाक्स को इसमें देखिए आपको यह ड्रॉपर मिल जाएगा जिससे बच्चों को हम बूद गीन कर उसे पिला सकते हैं और इसमें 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 यह सीसी है 15 ml का जो कि खांच का यह बॉटल है यह 15 ml में उपलब दरता है मार्केट में इसको जब हमें पिलाना रहता है तो इस ड्रॉपर से घीच कर 8 से 10 बूद हम सीन टाइम पिला सकते हैं हमारे गरों में जो छोटे बच्चे होते हैं वो अक्सर अचानक रोने लगते हैं रात में तो हमें समझ में नहीं आता हम क्या करें इसलिए आप लोगों को चाहिए कि यह गैस्टिका ड्रॉप अपने घरों में रखे हैं जिनके घरों में छोटे बच्चे हैं और जब बच्चा रोए पेट में दर्द उसे मालुम दे तो इस ड्र आपको आठ भूद हम घीच कर उसे पिला दें और बच्चा कुछ दिर्बास सांत हो जाएगा उसका पेट दर्द सही हो जाएगा अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए शेयर करिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए फिर एक नए वीडियो के सा मिलेंगे तब तक के लिए खुदा आफिस बाइबाय नमस्कार